नमस्कार साथियों स्वागते आपका अपने योटूब चैनल MBD क्लास पर दोस्तों आज मैं फिर से आपके लिए लेकर आया हूँ राजस्तान जीके से समंदी टॉप 40 क्यूशन्स दोस्तों यह 40 क्यूशन्स है अपके न्यू पेटन पर आदा रही थैं न्यू मोडल टेस्सीज पर आदा रही थैं यानि कि अब अलड वाला जो इस अपका टेस सीज होता था दोस्तों वह अब टेस्सीज आपके काम के नहीं है इसलिए मैंने नए patent पे आपके लिए नए practice set त्यार किया है दोस्तों तो एक बार इन practice set को जरूर देखें दोस्तों तो शुरू कूर करेंगे दोस्तों अपना practice set जीरो फॉर्ट आज हम लेने वाले top 40 questions दोस्तों अगर आप MED class के YouTube channel पर नहीं हो तो MED class के YouTube channel को जरूर सब्सक्रीब करें साथी में bell icon को आपन जरूर करें ताकि हमारे notification आप तक पहुंचते रहे और दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करें ठीक है दोस्तों तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के top 40 questions शुरू करने से पहले दोस्तों वीडियो को जादा से जादा सेर कर लीजिए फटा फट तो शुरू करते हैं आज के question पहला question है दोस्तों लावा ठीकाने को केंद्रिय सरकार के आदेश से जैपू रियासत में कब सामिल किया गया जैपूर ठीकाने को केंद्रिय सरकार के आदेश से जैपूर रियासत में कब सामिल किया गया दोस्तों राजस्तान एकिकन से आपके सामने question लेकर आया हुआ है दोस्तों यह बहुत ही execution है दोस्तों ज़्यादा hard नहीं है ठीक है तो इसका right answer हो जाएगा यह 19 जुले 1948 को जो लावा ठीकाने है दोस्तों उसको केंद्रिय सरकार के आदेश पर जैपूर रियासत में सामिल किया गया था option 8 items पर होगा अगला question है दोस्तों नीमन कथन किसका है यदी मैं राज्य की नौकरी करूंगा तो अंग्रेजों को बाहर निकालने का बाहर निकाल फैकने का काम कौन करेगा यह मानिके लालवर्मा का बहर जोरावर शिंग भारत का सी एच सागर्मल गोपा का डी है अरजुनलाज सेठी दोस्तो किस स्योतंता सैनानी ने कहा था कि यदि मैं राज्य की नौकरी करूंगा तो अंग्रेजों को बाहर निकाल कर फैकने का काम कौन करेगा देखे दोस्तो ये कतन किसका है तो दोस्तो ये कतन है आपके अर्जुन लाज सेठी का अर्जुन लाज सेठी ने कहा था कि यद बी डाबी हत्याकांट 1923, बी है तासीमो कांट 1947, सी है राष्थापाल कांट 1947 और डी है बेंगू हत्याकांट 1923, ठाकर चत्तर सिंग तथा ठाकर पंचम सिंग का समन्त किस हत्याकांट चे है, यह आपके किशान आदोलन आ गया है, दोस्तों किशान आदोलन से बहुत ही most important question ब 247 है जो आपके ठाकर चत्तर सिंग और ठाकर पंचम सिंग से समन्त किशान दोस्तों सवराजीय बाउनी तथा नेना खसम रचनाए किसकी है, यह रामदायरन सानमा, भी है कवितेज, सी है रमेश्वामी, डी है दौलत राम भंडारी सवराजीय बाउनी और नेना खसम रचनाए किसकी है, यह रचनाए किस लेखेक नेडिकी है, सवराजीय बाउनी और नेना खसम तो इसका राइटेश और दोस्तों कवितेज, यह दोनों रचनाए कवितेज की है कौन सी, सवराजीय बाउनी और नेना खसम अगला किशने दोस्तों नियुन में से कौन सा अध्यक्स अपने परजा मंदल से सही सुमेलितन नहीं है आपको परजा मंदल दे रखे हैं और एक तरह आपके उनकी अध्यक्स दे रखे है अध्यक्स दोस्तों आपको पता करना है कि किस परजा मंदल का अध्यक्स है जो उनके अध्यक्स से सही सुमेलितन नहीं है इसका राइच एंसर कोजाएगा कि दोस्तो ये जहलावार जहलावार क जो अदिक्स है दोस्तो वो है आंगेलाल भविय। कि मीठा लाल व्यास ठीक है तो इसका राइट एंस वर यह हो जएगा जला वाड़े वो सई सुमेलित नहीं है जला वाड़ के अधिक्ष कौन थे मांगी लाल भविया और दोस्तों मिठा लाल व्यास है यह आपके जसल में परजामनल के अधिक्ष थे अगले कुछ दोस्तों अंग्रे जोके साथ अधिन्ष्ट पार्थिक्यक्य की निती के तहत नौमबर 817 ए में सरोपुर्थम संदी किस जिया सतने की थी बहुत ही इंपोर्टेंट किश्ण है दोस्तों ठीक है तो इसका राइट एंस रो जाएगा दोस्तों आपके ओप्सन डी करोली ने सरोपर्थम अंग्रेज़ों से आपके अधिश्ट पार्ते के नितिके तेप संदी कीती वो किशने कीती करोली ने कभी कीती नवंबर 817 में अगले किशने दोस्तों कुम्बल गट के युद्ध 1518 ए में मुगल सेना का नेतर तो किशने किया था ए है अब्दुल्डेहिं खाने खाना बी है सुल्तान खाना सी है सहाजा खाना और डी है मान सिंग कचावा कुम्बल गट का युद्ध कब लड़ा गया था 1518 ए में किनके मद्धिय लड़ा गया था तो दोस्तों वहाँ पर आपके मुगल सेना का जो नेतर तो किशने किया था तो दोस्तों वह किया था आपके सहाबाज खाने और संसी राइट एस रोगा अगले कीले दोस्तों दौलपूर नगर की इस्तापना किसके द्वारा की गईWow इसका राज़ाएंस रोज है दोस्तों अप्शन बी दोलदेव के नाम पर ये दोलपूर पढ़ाया दोस्तों अट्वारा किसके द्वारा की गई आपके दवल देव ने अगले दोस्तों सिहाड नाथ द्वारा में राज सिंग द्वारा सिरी विठल नाथ जी की मूर्ती की इस्थापना किश्वर्स करवाई गई थी सिहाड नाथ द्वारा में राज सिंग जी द्वारा विठल नाथ जी की मूर्ती की इस्थापना किश्वर्स करवाई गई थी इसका राइटेंस रह जाएगे दोस्तों सी शोले सो बहतरी स्वी में औप्शन सी राइटेंस रहोगा अगले कुशन है दोस्तों राजस्तान साहितिया अकाद्मी उद्वारी की मासिक पत्रिका का क्या नाम है यह जात्ति जोत भी है रिहान सी है ब्रिज सत्दल डी है मदुमत most important कुशन है दोस्तों बहुत ही important है आपके अग्चम के लिए अगर आप पट्वारी, कॉंस्टेबल, एल्डी सी, ग्राम से आरेस की भी तेयरी कर रहे हो तो यह कि उसे नापके लिए बहुत ही महत्पूर है तो राजस्तान साहिती अकाद्मी उद्यपूर की मासिक पत्रिका का क्या नाम है तो दोस्तों इसका राइट हैंस रोज़ेगा आपके option D मधुमती राजस्तान साहिती अकाद्मी की जो मासिक पत्रिका है उसका नाम है मधुमती, option D राइट हैंस रोगा अगला कुछन है दोस्तों निमलेकित को सही सुमेलित कीजिए आपे रजनाय दे रखे हैं और सामने लेख का नाम दे रखा है दोस्तों आपको सही सुमेलित करना है यह है वीरमायन के सामने दे रखा है बाहदर डड़ी ख़ए शत्रु साल राश्टों के सामने दे रखा है आपके डूंगरसी, सब्दानु सासन के सामने दे रखा है हेमरतन सुरी और विश्व वल्लुप के सामने दे रखा है चक्रपानी मिसर तो आपको सुमिलित करना है कौन सा जोड़ा है जो सही है आपका कौन साइंस्टोर और है जो सही है औरक रखा है 1-2-3-4-1-2-4-3-1-3-2-4-3-4 और D दे रखा है आपके 4.3.2-1 आपको एशेक्विशन बनेंगे आपके पटवार आपके आरेस केदो ग्राम सेवक है यह थी ऐनके लिए पहसी जांद में गया दोस्ति इसका राइट हैंस और आकड़ मोसा संथा फानब चार श में लिते हैं संबके चाहिए मुरतन सूरी और विश्व वल्लब के लेखके आपके चक्रपानी मिश्र यहनि इसका राइट एंस रोजेगा ए एक दो तीन चार अगला कुछन है निन में से कौन सी रचना राजस्तान का पर्थम उपनियास है ए है केसर विलास बी है विश्राल परवास सी है आभेपटकी औ सिट्रम्रा राजस्तान का पर्थम उपनियास में 1200 अगला किशन है राजस्तान में वर्त सिमांत ब्रंस सेतर में कौन से जिल्य आते हैं या जी बी आप कह सकते हो ठीक है जी बी आप या वरत सिमांद बुंदी और स्वाइमादोपूर में आते हैं अगले कुछी ने राजमहल टोक में किन नद्यों का तिर्वेनी संगम बनता है इसका राइट आप सरो जाएक दोस्तों बी बनाश आई खारी का आपकी राजमेल टोग में तिर्वेणी संगम बनता है ओप्शन बी अगले कुछ ने राजस्तान के किस शेतर का देनिक तापांतर सर्वादिक रहता है इसका राजसर हो जाएगे दोस्तो पच्चिमी सेतर का देनिक तापांतर का सर्वादिक रहने का क्या कारण है तो दोस्तो उसका कारण है आपके मरुष्तर दोस्तो रेत होती है रेत की विशिष्ट उसमा बहुत ही कम होती है जो दीरे-दीरे ठंडी होती है और दीरे-दीरे गरम होती है तो उसकी जो डेनिक तापांतर है दोस्तो वो सरवादिक रहता है ठीक है अगर जिले की बात की जाए देनिक तापांतर की तो डेनिक तापांतर सीपलल करते और बोर की परसिदे और लुद की परसिदे और ब capitalize अब्सक्रिखर नासिवांद कर्सद 54 के कौते अगले संटी रत्नागेरी कन्या उपवन इसका दोस्तों सवरी 2017 में आपके उद्गाठन किया गया था रत्नागेरी कन्या उपवन तो दोस्तों यह आपके भुवणा कहां पे है भुवणा उद्यपूर में तो रत्नागेरी कन्या उपवन है आपके भुवणा उद्यपूर में इस्तिते आप्सन बी राइट एंस रोगा रतना गिरी निया उपन का प्रिष्थी दे उधेवूर उद्धेपूर तो अगला क्यों ने एक ही व्यक्ति दो से अधिक राज्यों का राजयपाल नुक्त किया जा सकता है ये वयोष्ता की स्योईदान सरसोदन द्वारा की गई तो दोस्तों इसका राइट है सरोजाएक आपके ओप्शन B सांस से स्योईदान सरसोदन जो कि आपके उनिश्टो थपन में हुआ था दोस्तों ठीक है तो सांसवी सरीधान संसोधन के तहत यह व्यवश्टत की गई कि एक ही व्यक्ति दोस्य अधिक राजयों का राजयों का राजय पाल न्यूक्त किया जा सकता है तो इसका राइट है सो रोजय कब B अगला कुषिन है अनुचेष 161 समंदित है A राजय पाल की निक्ति से B है राजय पाल की सपसे C है राजय पाल की योग्यता है और D है राजय पाल की समादान सक्ते अनुचेद 161 समंदित है इसका राइटन से रोजय अगर दोस्तों अप्शन D राजेपाल की समाधान सक्ति है वो आपके अनुचेद 161 में दे रखिये है तो इसका राइटन से रोजय अगर D अनुचेद 161 की से समंदित है राजेपाल की समाधान सक्ति से अगला कुशन है दोस्तों मेक्सिकन लाल बहादूर मंगला आदी है ए है गेहों की किस्मे बी है बेडो की नसल सी है चावल की किस्मे डी है पुस्वों की वीदेशी नसल मेक्सिकन लाल बहादूर मंगला आदी है कुछ के मन में आ रहा होगा मंगला दे रखा हो तो तेल का कुवा होगा लेकिन दोश्तों मंगला तेल का कुवा भी है लेकिन यहाँ पर यह मंगला आ लगे तो मेक्सिकन लाल बहादूर मंगला यह आपके गेहों की किसमे है अफसर ए राइट है सुरोगा गेहों की किसमे अगले कुछन है निन में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है यह आपके 2011 की जनगणा मैं से क्यूसन बना है दोस्तों तो आपको पतां होना चाहिए सरवादिक लिंगानुपात डिनाथ सत्हिस ग जिल्ले का है कि नत्व जिल्ले का है शक् շ inh ру brands सर्वादीक सर्वादिक जख्राना नसल की बक्रियों का मूल इस्तान है तो दोस्तों जख्राना नसल की बक्रियों का मूल इस्तान है तो दोस्तों यह आपके अलवर जिल्ले में पाई जाती है और निका मूल इस्तान है अलवर है तो इसका राइटेंस हो जग भी जख्राना नसल की बक्रिया का मूल अलवार है option B राइट आश्रोगा अगला क्यों ने operation फ्लट कारियकरम का प्रारम किस वर्च किया गया था यह है 1967, b 1968, c1970, d1975 के अप्रेशन फ्लट कारिकरम किस सबसंदित है कि मिलने operation फ्लट कारिकरम किस वर्च को करीचन यह चूर्प 大इट कई सबस्तों यह सबस्ते कि मिलने चलिक पढ़े ult 되면, c9牛ीघ किस वर्च के मिलेखन हो अगले उसने इंदिरागादी नहर प्रियोजना से निकलने वाली पर्मुक साखाओं में निम्न में से कौन सा युगमत सही सुमेलितन नहीं है आपको क्यों साखा दे रख़िए और सामने समधित दे रखा है कौन से रखा है घाटोपने नहीं है तो दोस्तो इसका रइट हैं से लोजेगा और पूगुल साका करले बिकले और सब्सक्राइक के ःस्यांट सभाट सब्सक्राइब कब प्रारम की गई इसका राइटेंश रोजाए कि दोस्तों आपके ओप्शन B 4 फरवरी 2015 को आपके शोकनिय समर्दी योजना प्रारम की गई अगले कि उसने सिशा जस्ता खनन सेतर कायड खान कहां पर इस्तित है अगले कि उसने गलत जिग्म को पहचान इए आपके ओप्शन कहने को खनीश दे रखा है और समंदित खान या खनन सेतर दे रखा है तो ए दे रखा है जिप्शम सलादिपूरा बी है एस्मेस्टर स्रिशब्देव सी है हीरा केसरपूरा डी है अब्रक भूर्गास इसका राइट आँ से रोजाएख दोस्तों अब्सक ए जिप्शम में आपके शलादिपूरा यह सिक्र में पढ़ता है जिप्शम सिक्र में नहीं किलता है दोस्तों जवसम पहरी हैं तो दोस्तों जिश्चिम आपके already पूरा में सलादी पूर पूरा निकलता है तो इसकी तुपर नहीं हिए गलत आ तो आपके option यह वो आपका गलत है ठीक है स्वेसिटे से वो आपके रिशाब्य उध्यपूर में निकलता है ही रहे हैं आपके बुगास बीदोरा में निकलता है अगले कुछे में हरित क्रान्ति की सुरुआत कं हुई ती हुरित क्रामति की शुरूहत कि 55 प्रूज़ना में हुई थी तो वह हूँ थी अब अगलें उसने उत्तरडकूनी कोरिडोर में राज़यस्थान का कौन सा जिल्ला आता है ये आजमेर, B, दॉलपूर, C, शिरोई और D है भाठपूर ये आपके National Highway से समन देते हैं दोस्तों, उत्रदक्षिनी कॉरिडोर में राज़्तान का कौन सा जिल्ला आता है तो ये राज़्तान का एक ही जिल्ला आता है दोस्तों उतरी दक्षिनी कोर्यडोर के अंदर और वह कौन सा है तो दोस्तों वह है आपका Option B लाइटेंस रोगा दालपुर है आपके उतरी दक्षिनी कोर्यडोर के अंदर क्षिन आता है क्रिएटिव सिटी गोशित किया गया है तो दोस्तों इसका राइटन सुर जाएगा ऑप्शन डी जयपूर को अगला कि उसरे राज्तान में पहली बार सहकारी समीती विदेग कब पारित किया गया इसका राज्विस्तान में पहली बार सहकारी समीती विदेग कब पारित किया गया इसका राइट एंस रोजेगा ऑप्शन B 1903 पन में ऑप्शन B राइट एंस रोगा अगले कुछने किस पंच वर्षे योजना के तहत सभी जिल्लों में जिल्ला उद्यों केंद्रों की इस्तापना की गी इह है पर्तम, B तर्तिय, C पंचम और D.S. सब्तम किस पंच वर्षे योजना के तहत सभी जिल्लों में जिल्ला उद्यों केंद्रों की इस्तापना की गी तो दोस्तों इसका राइट एंस रोजाएगा आपके ऑप्शन C, पंचम और योजना के तहत राज्य के सभी जिल्लों में जिल्ला हुद्यों केंद्रों के इस्तापना की ले अगला क्योशन है सुर्शुरा अजमेर से किस लोग देवता का समन्द है ए राम देव जी, बी पाबू जी, सी तेजा जी, डी है देव नरायन जी सुर्शुरा अजमेर से किस लोग देवता का समन्द है इसका राइट आइसर हो जाएगा दोस्तों आपके ओप्शन C तेजा जी का शुर शुर आया अजमेर, सिंद्री अजमेर, बासी, दुगारी, बुंदी यह आपके सारे इस्थाल के से समझ देते हैं तेजा जी के मंदिर बने हुए अगले क्योशन है तेमडी पर्वत किस जिल्ले में इस्थित है A. शिरुई, B. अजमेर, C. उध्यपूर, D. जसल मेर तेमडी पर्वत किस जिल्ले में इस्थित है इसका राइट आइसर हो जाएगा दोस्तों आप्शन D. जसल मेर मेर तेमडी पर्वत पर दोस्तों आपके आउट माता का मंदिर बना हुआ है कहाँ पर जसल मेर अगले क्योशन है किस लोग देवी की अरादना में लांगूरिय गीत गाए जाते है A. सितला माता, B. कैला देवी, C. जमबवाई माता और D. सिला देवी किस लोग देवी की अरादना में लांगूरिय गीत गाए जाते है इसका राइटना देवी की अरादना में लांगूरिय गीत गाए जाते है अप्शन B. राइटना देवी का मंदिर आपके करोली में इस्तित है यादव राजमस की कुल देवी है कैला देवी अगले कुशने संत पिपा का परमुक मंदिर इस्तित है E. है टोड़ाइसिंग, B. है गागरौन, C. है पिपा सर गाउं, D. है संत पिपा का परमुक मंदिर इस्तित है इसका राइटना देवी का दोस्तों आपके ऑप्शन D संत पिपा की चतरिय दोस्तों गागरौन द्रुग में इस्तित है और संथ पीपा की गुफा है दोस्तों वो आपकी टोडाराइसिंग टोक में इस्तित है तो तीनों बाते आपको याद रखनी है मंदिल, समदली काउंट, बाड में आप सत्री काउंपे, गागराउंदुरत और गुफा है टोडाराइसिंग टोक अगला कुछ ने रावत भाटा पर्माणू सक्तिग्रह के इस्तापना किष्ट देश के सेयोग से की गई A.R.US, B.A. USA, C.A. कनाड़ा, D.H. Germany रावत भाटा पर्माणू सक्तिग्रह के इस्तापना कम की गई? 1972 में की गई थी दोस्तों ठीक है? 1972 में आपके रावत भाटा पर्माणू सक्तिग्रह के इस्तापना की गई है और इसे जो विदुद प्राप्त होती है दोस्तों वह होती है आपके 180 मेगावाण ठीक है? तो इसकी इस्तापना है दोस्तों आपके कनाड़ा देश के सियोग से की गई अगला किशन है राम नवमी का त्योहर मनाया जाता है ए है बादरपद सुकल नवमी, ब है कार्तिक सुकल नवमी, सी है चेत्र सुकल नवमी, ड है वैसाक सुकल नवमी राम नवमी का त्यार नवमी को यह होगा दोस्तों क्यों नवमी लगा हुआ है तो कब मनाई जाती है तो दोस्तों यह मनाई जाती है आपके चैत्रशुक्लन नवमी अप्शन C राइट एंसर होगा राम नवमी का त्यार का मनाई जाता है चैत्रशुक्लन नवमी अगला कुछने शिरी बल्देव पसुमेला किस जिल्ले में आयोजित होता है इसका राइट एंस रोगा दोस्तों आपके ऑप्शन ए शिरी बल्देव पसुमेला है नागोर में आयोजित होता है सरवादिक पसुमेले दोस्तों आपके नागोर जिल्ले में ही आयोजित होते है जबकि सबसे प्राचित पसुमेला है दोस्तों वो है आपका तिलवाडा तिलवाला पसुमेला है जो कि आपके बाढ़ में आयोजित होता है लास्ट कुशन है दोस्तो राजस्तान में सरोपर्तम किस स्यत्र में दासपर्ता पर रूग लगई गई थी यह डूडार भी मारवाट सी मिवाट डी है हाडोती दासपर्ता पर सरोपर्तम रूग किस स्यत्र में लगई गई थी दोस्तो तो दोस्तो दास्परता पर सरोपरतम रोग लगे थी आपके कोटा और बंदी में कहां पर कोटा और बंदी आपके हडो तीस सेतर में आते हैं इसका राइटनस अरेगा D हडो तीस सेतर में तो दोस्तो यह थे आज के आपके टॉप 40 questions उम्मीद करता होगा दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें अपने मित्रों के साथ ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा करें अगर आप हमारे साथ जुड़े रहना चाहते हैं तो दोस्तों इस्टाग्राम पे कर सकते हैं तो दोस्तों आज के लिए इतना ही मिलते हैं आज के लिए धन्यावाद